एक और पुरू के निश्चे पर धनानंद की असुरक्षा की भावना की परचाई पड़ रही थी तो दूसरी ओड़ अलेक्जांडर की आक्रमन का संकट गहरा रहा था एहंकार और क्रोध की अगनी में चल रहा अलेक्जांडर उस मार्ख को ढून रहा था जहां से सेना समेथ मुझे पार कर सके और उसके इस प्रयास में सिल्यूकस की उसके साथ ही था दिन बीत रहे थे पर अलेक्जांडर का निश्चे बीतने का नाम नहीं ले रहा था हर सांश सूरे भी ठक कर सो जाता पर आलेक्सांडर विश्राम लेने को सज्ज नहीं था और पौरव राष्ट्र का सुरक्षित मार्ग धूनने में उसके सैनिक अधिक से अधिक जुटे गए महीनों तक अलेक्सांडर और उसकी सैना दिन रात उत्तर दक्षिन हर और मार्ग खोचते रहे उसने अपने सैनिकों के जीवन को दाव पर लगाकर उन्हें गहरे पानी में धेजा जहां उन्हें मेरी उंची नीची और भयानब धराओं का साम्ना करना पड़ा तफ्ती धूपों या ठिटुराने वाले ठंडे पानी की वर्षा कोई अलेक्सांडर के होस्त्यों को मात नहीं दे पा रहा था अलेक्सांडर ना स्वयम विश्राम को सज्ज था ना ही किसी को करने दे रहा था मैंने हर संभख बयास किया कि मैं अलेक्जांडर को अपनी लहरो द्वारा रोक सकूँ तब तक जब तक कि पुरू इस युद्ध के लिए पूर्णता सज्ज ना हो जाए अलेक्जांडर ठक नहीं रहा था तो विश्राम पुरू भी नहीं कर रहा था सिकंदर के विरुद्ध वो पूरे भारत को एक जुट करने में लगा था पुरू के मेत्रित्व में धीरे-धीरे भारत एकता के सूत्र में बंध रहा था अखंड भारत का स्वपन साकार होने लगा था पर पुरू की बढ़ती लोकप्रियता धनानंद की आखों में अब शूल की भांती चुबने लगी थी पुरू के बढ़ते तेज से धनानंद विचलित हो रहा था चानक्य जानते थे कि धनानंद की असुरक्षा की चिंगारी भविश्य में भयानक ज्वाला का रूप ले सकती है पर उनके पास ना धनानंद का कोई उपचार था और ना ही अलेक्सांडर के प्रयासों का कोटो समय चक्र घूंता रहा किन्तु आलेक्सांडर का प्रयास चक्र थम नहीं रहा था कहते हैं ना यदि आप किसी वस्तू को द्रिंटा से तलाश करो तो वो भी आपको खोजना प्रारंभ कर देती है आखिर मुकदर ने सिकंदर से हार मानी वहाँ और छे महीनों के अथख प्रयास के बाद उसे मार्ग मिला यहाँ अच्छ प्रयास अच्छ देख लगाँ यहाँ रवचा यहाँ यहाँ जबाद वहाँ प्रयास यहाँ लग बाद झाल झाल यही वो जगा है जहां से हम छेलम पार करेंगे इसी टापू पर हम अपनी छावनी बनाएंगे जहां से हम आसानी से छेलम पार कर जाएंगे जगे हमारी छावनी से काफी दूर है यहां छावनी बनाने से पहले हमें इसका मुआयना करना पड़ेगा जिसे दर्या की गहराई और लेहरों की तेजी मापनी पड़ेगी वो तक होड बुलाओ नहीं से लुकस इस चगा का मुआयना मैं खुद करूँगा लेकिन शाव इस पे खत्रा है हाब क्यो जाएंगे हमारी पॉच के गोथा को और यह काम कर देंगे जिंदगी का द्रक्त खत्रों की जमीन पर पनपता है इफैस्टिया और जिंदगी उसके आगे छुकती है जो खत्रों के सामने छुकने से इंकार करते हैं जिंदगी दोसाओ झाल जोसाओ झाल low परंगาม सब दो चीच सावर्णातिे शोफे हैं sommes किए भी रिपित क्टिखना जीधिश्चाय !! अपने अंदर के खौफ को छिपाने के लिए हम अकसर नामुम्किन लफ्स का साहरा लेते हैं छोड़ दो इस लफ्स की बैसा की तेरे इस दुनिया में कुछ भी नामुम्किन नहीं रहेगा इसलिए चलो आगे और जौन दो उस जेलम का सीना चलो उस टापू पे चाहसे नवसस बार रहम लगा आगे लगा थीज़ा! ये शान्ती, ये तूफान के आने से पहले का मौन है आचार मुझे ऐसा प्रतीत हो रहा है कि माचेल मुझे संदेश देने का प्रयत्न कर रही है कि जो युद पिछले छे महिने से मौन है वो किसी भी शड़ जख सकता है हमें अपनी सेनाओं को सच रखना होगा पुरू, इन सब अलग-अलग राजियों की सेनाओं को एक साथ, एक ही युद के लिए कत्रित करना अत्यांत सराहनिय प्रयास है परदू मेरे विचार से मगद की सेना को इन सब सेनाओं से अलग रखना ही उचित होगा है मैं आपकी बात की घंबीरता को समझ सकता हूँ अचारे पिन्तू हमारे पास और कोई विकल्प नहीं है मगद की सेना हमारे बल का मेरे दंड है और हम उन्हें अलग नहीं कर सकते हैं पुरू देश के प्रति तुम्हारी निष्ठा और कर्तवे पर आयानता सराहनिया है पर अंतू स्मरण रहे हमारे इसी देश पर युद्ध के बादल मंडरा रहे हैं और युद्ध के ये बादल कहां बरसेंगे ये केवल पवन की गती तए करेगी और मुझे पवन की गती बदलने का आभास हो रहा है धनारंद जैसा शत्रू मित्रता का कितना भी आश्वासन क्यों ना दे दे परन्तू उसके प्रति सतरकता बरतने में कोई हानी नहीं बुरू यदि हम सुएम उन पर विश्वास ना कर सकें तो उन प्रयासों और परिदानों का कोई अर्थ नहीं जो हमने अखंड बारत की रश्णा के लिए दिये बारत एक होगा विश्वास की डोर से संदह के खुलाडी से हम भारत के टुपड़े नहीं होने देंगे मुझे आभास है कि समराथ इस बात से प्रसन नहीं कि हमने अन्य राजाओं के साथ संदी की है उनकी और सहिष्टा की बावनाई चिप नहीं सकी मुझ से किन्तु ये भी सत्य है आचारे कि मगद की सेना के सहियों के बिना मेलक्स जानर को परास नहीं कर सकेंगे लिए मगद पीछे हट गया लोलक्स जानर की सेना का तूटा मनूबल फिर से एक हो जाएगा और तब अपनी मात्र भूमी के रख्शा करना कटिंसे दोगा लकिन दूआफ का सुजाव उचित था मगद की सेना को ऐसे मौर्चे पर रखूँगा कि अन्य साहा एक सेना के संपर्क में ना रहे आवशक्ता पढ़ने पर किया जाएगा क्योंकि अधि अलक्स जानर इतने लंबे समय से शांत बैठा है तो वो कोई बढ़ा और बहंकर के लवश चके लेगा और मैं उसके लिए सच हूँ जबास जबास थोड़ा आगे और बढ़ो थोड़ा थोड़ा असना उतिका आगे बढ़ो मंजिर के इतना करीब आगा हम उमत नहीं आग सकते तुम इकार सकते हो आगे बढ़ो जा रुकी आगे पानी के बहाव बहुत तेज है मैं मदद विजवाता हूँ कोई आगे नहीं बढ़ेगा ये चंग मेरे और छेलम के बीच है आगे बढ़ो या तो आज हम इस टापू पर पहुचेंगे या इसी छेलम में डूच जाएंगे पर रोच के नहीं जाएंगे आगे बढ़ो बढ़ो क्यान रूल कोरे करें! चौंकल्प gefis स्टिग कर दादध करेवार, करेंगों, करेंगों, करेंगों करेंदेंग क्ञिक सेटें हुई ऐसे का इसाए दूसे पॉब मादन इस भीन हो disabled क्रूलाय कर्टेंस क्रूलाय इस दस्टी के सहारे आगे तलो सेलुकस और हमारी आदी फौच को इसी रास्ते से आगे नेखना एफास्टियान तुम बाकी की फौच के साथ जमीनी रास्ते से आगे मड़ो और पौरा मुल्क पहुचो हम अचानक हमला करके उन्हें तबार कर देंगे खेल का आकरी मंसर अब शुरू हुआ पौरास्टियान तुम पहुचो क्या इस विशे में और कोई जानता है कोई नहीं प्रभू सोचना मिलते ही मैं सीधे यहीं आया हूँ ठीक है चाओ तूम मैं सोच रहा था अब इस खेल में मनोरंजन शेष नहीं रहा छे माँ बीट गए और हर दिन जीवन बेरंग और नीरस हो रहा है और जहां आनंद ना हो वहाँ धनानंद का क्या लाब यह छोटे छोटे शत्रिये जो खेल खेलना चाहते हैं खेले मैं मगद लोटूंगा अलेक्जैंडर तो आ नहीं रहा है वो आ रहा है अलेक्जैंडर अपनी सेना के साथ उत्तरी छोड से आ रहा है महां महीं और वो कभी भी आखरमन कर सकता है और ग्यान पौरो राष्टर में किसी को नहीं ग्यान यह ज्यान ही शक्ति है महामात्या यह ज्यान ही है जो एक राजा को सम्राठ बना दे और सम्राठ को फिक्चुक यह ज्यान यदि संसार में सबको प्राप्त हो जाए तो कल्पना करें यह संसार कैसा होगा चोटा बड़ा पात्र कुपात्र सब राजनीती का खेल जीत जाएंगे अब तक गुरू इस खेल को जीत रहा था पर अब ये ग्यान के पासे खेल के बिसात को ही बदल देगा आओ पौरवराज तुम्हारी ही प्रतीक्षा थे अब तुमसे ही ये खेल मनोरंजक होगा समाच आता हूं समराड किन्तु चौसर का खेल मुझे खेलना नहीं आता मैं आपसे केवले एक निवेधन करने आया हूं निवेधन विंती ये शब्स मुझे अत्यांत प्रिये बताओ क्या विंती है तुम्हारी मैं चाता हूं कि आपके पूरी सेना उत्री दिशा में रहकर अत्रिक बल के रूप में मेरा नहीं होते पूर्ण करने में एक शित्रानन दाता है पूर्ण तुम्हारी एक्छा आवर्ष्य पूर्ण होगी मगत की सेना उत्तर से आएगी क्यों समझ लो मैं और मेरी सेना उत्तर दिशा की ओर कूच कर रहें अभी नहीं समराग् आप हमारे सायक और सायकों की सुरक्षा करने का दायत वो मेरा है पहले मैं स्वाहिम वहां जाओंगा और ये सुनिश्चित करूँगा ये वस्तान आपके और आपकी सेना के लिए सुरक्षित और उप्युक्त है ये नहीं अत्तम वास्तम में तुम्हारे विचार महान है पुरुक्त जाओ सुरिश्चित करो कब तक मैं अपनी सेना को सज करता हूँ और उचत अफसर आने पर मैं अपना अगला कदम बढ़ाऊंगा आओ अलेक्जांडर मैं तुम्हारी और बुरु की भेंट की प्रतीक्षा बहुत उच्छित सक्ता के साथ कर रहा तुम्हारी जाओ खुरु यह स्वर कैसा? अमारा तो हैं को इस लानिया बलभी सज लेए तो सामने आही गाए पोरास आचके दन इस किर्का कात्मा शुरू होगा आचके दन इस किर्का कात्मा शुरू होगा आचके दन दो